हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे Cyber offenses की, कि Cyber offenses क्या होता है और कैसे जो है क्रिमिनल उसको प्लान करते हैं Cyber offenses को करने के लिए। तो देखिए, जहाँ तक टेक्नोलॉजी की बात है, अगर हम लोग बात करें कि सब इंटरनेट की वजह से है और ये है, तो ऐसी बात नहीं है। ये डिपेंड करता है कि किस कोई भी टेक्नोलॉजी अगर आपके पास है तो टेक्नोलॉजी को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। यानी हमेशा से ही टेक्नोलॉजी जो है वो डबल एज स्वॉर्ड की तरह काम करती है। डबल एज स्वॉर्ड, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आप न्यूक्लियर एनर्जी की बात करें तो न्यूक्लियर एनर्जी का अगर आप कंस्ट्रक्टिव यूज़ करें तो आप उससे न्यूक्लियर पावर स्टेशन वगैरह चला सकते हैं और चलाए चलाए भी जा रहे हैं। और अगर आप डिस्ट्रक्टिव यूज़ की बात करें तो उससे न्यूक्लियर बॉम्ब जो बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं वो आप क्रिएट कर सकते हैं। तो हमेशा से टेक्नोलॉजी जो है वो एक डबल एज स्वॉर्ड की तरह ही काम करती है। It can be use for good purpose as well as for bad purpose. It depends on you in what way you are using that technology. अब इसमें क्या होता है कि जो लोग जिनकी टेंडेंसी होती है डैमेज को कॉज करना या इलीगल एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करना, वे इसको बैड बैड पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। और जिनकी टेंडेंसी होती है कंस्ट्रक्टिव अप्रोच में यूज़ करना, वो उसको अच्छे पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। Computers and tools available in information technology are also no exceptions. यानी कि जैसे हम न्यूक्लियर एनर्जी के लिए बात कर रहे हैं, वैसे ही जो भी आपके जो computer और IT के जो टूल है, चाहे वो हार्डवेयर हो चाहे सॉफ्टवेयर हो, इनके साथ भी वही चीज़ है। ठीक है। They are used as either target of offence और मीन्स फॉर कमिटिंग एन ऑफेंस। ठीक है, मतलब computer और IT tools आप यूज़ कर सकते हैं ऑफेंस को टारगेट करने के लिए, मतलब उसको मिनिमाइज करने के लिए, उसको जो क्रिमिनल है उसको पकड़ने के लिए। As well as on the other hand you can also use this computer and IT tools to commit an offence. ठीक, अब इसमें क्या होता है कि आज के समय में जो स्थिति है वर्ल्ड की, in today's world of internet and computer networks, a criminal activities can be carried out across national borders with false sense of anonymity. ठीक है, यानी कि अब आज के समय में जो computer और इंटरनेट की टेक्नोलॉजी है उसकी मदद से जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ है वो अक्रॉस द नेशनल बॉर्डर्स भी की जाती है, की जा सकती है और की जा रही है with false sense of anonymity. ठीक है, मतलब लोग उसको क्रिमिनल एक्टिविटीज़ को कर रहे हैं ये सोच के कि हमें इस हमें कोई पकड़ नहीं पाएगा या हमें कोई जान नहीं पाएगा। ठीक है, लेकिन without realizing we seem to pass an tremendous amount of information about our self. इसमें क्या होता है कि बगैर इस चीज़ को रियलाइज़ किए हुए कि ये कितना हार्मफुल हो सकता है, हम लोग जो है अपने बारे में जो भी पर्सनल इंफॉर्मेशन है या और भी जो valuable information related to us है, वो हम लोग जो है उसको पास करते हैं। ठीक है, और ये भी हम लोग नहीं सोचते हैं कि ये भाई आगे चल के इसका मिसयूज़ भी हो सकता है या क्या हमें पता रहता है कि इसका मिसयूज़ नहीं होगा, इतना हम नहीं सोचते हैं। अभी continue passing our valuable and personal information to other places. ठीक है, इतना उसको गंभीरता से हम लोग नहीं लेते हैं। अब इसमें क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम फॉर एग्जांपल की बात करें तो कहाँ पे हम लोग अपनी इंफॉर्मेशन पास कर दे पास करते हैं बगैर इस चीज़ को सोचे हुए। जैसे फॉर एग्जांपल की बात करें तो मान लीजिए कि गवर्नमेंट एजेंसीज जो है, ठीक है, किसी भी तरह की गवर्नमेंट एजेंसी है, तो वो अगर हमें इंफॉर्मेशन हमसे मांगती हैं, वेदर वो इंफॉर्मेशन उस वर्क से रिलेटेड है कि नहीं जिसके लिए वो मांग रही हैं, हम बगैर कुछ सोचे समझे अपनी वो इंफॉर्मेशन जो है गवर्नमेंट एजेंसीज को पास कर देते हैं। ठीक है, सेकंड क्या हुआ, मान लीजिए हम शॉपिंग वगैरह करने जाते हैं, अब वहाँ जो बिल बनाते टाइम जो काउंटर पे जो भी सेल्स एग्जीक्यूटिव बैठा हुआ है वो आपसे सारी इन्फॉर्मेशन ले लेता है कि साहब आपका नाम क्या है, फ़ोन नंबर क्या है, कहाँ रहते हैं, एड्रेस क्या है, without going into the detail कि ये हमसे क्यों मांग रहा है और हम अपने इन्फॉर्मेशन की वैल्यू नहीं समझते, वो सारी चीज़ें हम उसको पास कर देते हैं। ठीक है, केवल इसलिए कि भाई जल्दी हमारी बिलिंग हो जाए। ठीक है, तो जो टेली मार्केटियर होते हैं, जो टेली मार्केटियर्स होते हैं, ठीक है, सुपर डीलर, उनको भी हम लोग अपनी इंफॉर्मेशन ऐसे ही बगैर कुछ सोचे समझे, बगैर उसकी सीरियसनेस को समझे पास कर देते हैं। और आपको एग्जाम्पल बताएं, जैसे ये हो गया। इसके अलावा मान लीजिए हमने कहा कि कोई हम शॉपिंग कर रहे हैं, computer वगैरह कुछ खरीद रहे हैं, ठीक है, कोई टेक्निकल एसेट हम खरीद रहे हैं, तो उसको भी लेने के दौरान अगर कंपनी मांगती है तो प्राइवेट कंपनीज को भी हम लोग अपनी वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देते हैं। और उन इंफॉर्मेशन में क्या क्या रहता है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपका डेट ऑफ बर्थ मांगा, वो हमने दे दिया, पर्सनल ईमेल एड्रेस था वो भी हमने दे दिया, ठीक है, बैंक अकाउंट की डिटेल है ये भी हमने बगैर कुछ सोचे समझे, बगैर उसकी डेप्थ में गए कि इसकी ज़रूरत है इसको कि नहीं है, वो भी हमने दे दिया। क्रेडिट कार्ड की डिटेल कई जगह पे फिल कराता है भाई ऑटो पेमेंट के लिए, इसके उसके लिए, वो भी हम लोग फिल कर देते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये जो हम अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन बगैर सोचे समझे पास कर देते हैं, इससे क्या होता है कि इससे जो जितने भी साइबर क्रिमिनल्स हैं या जो लोग इस तरह के क्राइम कमिट करते हैं उनको बड़ी हेल्प मिल जाती है। तो इस चीज़ का हम लोगों को ध्यान रखना चाहिए कि हमारी जो वैल्यूएबल और पर्सनल इंफॉर्मेशन है, until unless it is not required, it is not necessary for that purpose, हमको इसको अननेसेसरी पास नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये तो हो गया कि साइबर ऑफेंस कहाँ से शुरू होता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि एक्चुअली साइबर क्रिमिनल्स क्या करते हैं, they are the most commonly occurring crimes that target the computer. Cyber crime में क्या होता है कि मैक्सिमम क्राइम ऐसे होते हैं जिसमें वो computer को टारगेट करते हैं। Cyber criminal use the world wide web and internet to an optimum level for illegal activities to store data, contacts, account information, other personal information etcetera. अब इसमें क्या होता है कि जो क्रिमिनल्स होते हैं, they take advantage of the widespread lack of awareness about cyber crimes and cyber laws among the people who are constantly using the IT infrastructure for official and personal purpose. तो जो साइबर क्रिमिनल होते हैं वो सबसे ज़्यादा इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं कि <coughs> जो लैक ऑफ अवेयरनेस होती है हम लोगों में, लैक ऑफ अवेयरनेस होती है किसी भी पर्सन इंडिविजुअल में या कंपनीज में या डिपार्टमेंट्स में about the cyber crimes and the about the cyber laws, ठीक है, उसका वो फ़ायदा उठाते हैं। जबकि हर वो व्यक्ति, हर वो ऑर्गेनाइजेशन, हर वो डिपार्टमेंट जो IT इंफ्रास्ट्रक्चर को यूज़ कर रहा है, चाहे ऑफिशियल पर्पस के लिए चाहे पर्सनल यूज़ के लिए, उसको उसकी अवेयरनेस होनी चाहिए cyber crime के प्रति, और उस क्राइम को पनिश करने के लिए जो भी साइबर या कंट्रोल करने के लिए जो भी साइबर लॉज अवेलेबल है अपने कंट्री में, ठीक है, उसकी अवेयरनेस जरूर होनी चाहिए जो लोग भी IT इंफ्रास्ट्रक्चर को यूज़ करते हैं। और जनरली जो लोग Cyber crime कमिट करते हैं वो हम लोग एक पीछे पिछले एक वीडियो लेक्चर में बता चुके हैं कि दे आर कॉल्ड क्रैकर्स। ठीक है, जो लोग Cyber crime कमिट करते हैं दे आर कॉल्ड क्रैकर्स। ठीक है, so this was all about the basic introduction of cyber offence कि साइबर ऑफेंस क्यों होता है और कैसे किया जाता है। अब इसमें बात यह आती है कि जो साइबर क्रिमिनल्स होते हैं उनको वो डिफरेंट डिफरेंट तरह से ऑपरेट करते हैं। ठीक है, जैसे कि अब और उसी तरह उनको कैटेगराइज भी किया गया है। ठीक है, जैसे हैकर्स हैं, क्रैकर्स हैं, फ्रैकर्स हैं। तो हालाँकि हैकिंग पे ऑलरेडी मैं एक वीडियो डाल चुका हूँ, लेकिन देखिए आप इसमें कुछ जो साइबर क्रिमिनल होते हैं उसके बारे में हम आपको बता देते हैं कि जैसे सबसे पहले बात आती है हैकर्स की। हैकर्स क्या होते हैं? Hackers is a person with a strong interest in computers who enjoy learning and experimenting with them. Hackers are usually very talented, smart people who understand computers better than others. The term is often confused with cracker that defines someone who breaks into computer. ठीक है, तो ये तो हो गया हैकर। उसके बाद नेक्स्ट है ब्रूट फोर्स हैकिंग। तो देखिए ब्रूट फोर्स हैकिंग क्या होती है? ब्रूट फोर्स हैकिंग, इसमें क्या होता है कि it is a technique use to find passwords और एनक्रिप्शन कीज। ठीक है, ब्रूट फोर्स हैकिंग एक टेक्निक है जिसमें हम किसी व्यक्ति के पासवर्ड को या एनक्रिप्शन की को एक्सेस कर लेते हैं। Brute force hacking involves trying even possible combination of letters, number etcetera until the code is broken. तो इसमें हम सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशन ट्राई करते हैं, ठीक है, लेटर्स के, नंबर्स के और भी जो कैरेक्टर्स हो यूज हो सकते हैं, जब तक कि कोड जो है ब्रेक नहीं होता। That is called brute force hacking. Cracker क्या होते हैं, जैसे अभी हम लोगों ने थोड़ा सा उसको डिस्कस किया था कि क्रैकर सिंपली वो व्यक्ति होता है जो computer को ब्रेक करता है। मतलब क्रैकर की cracker is usually connected to a computer criminals. Some of their crimes include vandalism, theft and snooping in unauthorised areas. ठीक है, अब क्रैकिंग क्या होती है? Cracking, it is the act of breaking into computers. Cracking is a popular growing subject on the internet. Many sites are devoted to supplying crackers with program that allow them to crack computers. ठीक है, कई साइट्स जो है प्रोग्राम के साथ में क्रैक क्रैक जो है क्रैकर प्रोवाइड करती हैं जो उनको अलाउ करता है कंप्यूटर्स को क्रैक करने के लिए। Some of these program contain dictionaries for guessing password, other are used to break into phone lines called phreaking. ठीक है, फोन लाइंस को ब्रेक करने को फ्रैकिंग कहते हैं। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, फ्रैकिंग यानी फोन लाइंस को जब ब्रेक किया जाता है, एसेस कर ले लिया जाता है अपने पास, that is called phreaking. These sites usually display warning such as these files are illegal, we are not responsible for what you do with them. ठीक है, अब क्रैकर टूल्स की जो बात आती है तो क्रैकर टूल्स में these are program use to break into computers. Cracker tools are widely distributed on the internet. They include password cracker, trojans, viruses, war dialers and worms. Phreaking हम भी हमने आपको बता दिया कि phreaking sites on the internet are popular among crackers and other criminals. War dialer क्या होते हैं ये भी हम आपको बताते हैं। War dialers, war dialer simply it is a program that automatically dials phone numbers looking for computers on the other end. यानी वॉर डायलर क्या है, ये वो प्रोग्राम है जो ऑटोमेटिकली डायल करता है फोन नंबर्स को looking for computers on the other hand. It catalogs numbers so that the hackers can call back and try to break in. So ये डिफरेंट तरह के जो साइबर क्रिमिनल्स होते हैं डिपेंडिंग अपॉन देयर एक्टिविटीज, उनको हम ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में वो अपना क्रिमिनल एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करते हैं। ठीक है, तो आई होप कि आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट जो है साइबर ऑफेंस का क्लियर हो गया होगा। इसके रिगार्डिंग कोई डाउट या कंफ्यूजन है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके लिखिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.